फीर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Free Fire Max डॉनलोड नहीं हो रहा कैसे सही करें यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जब मैं Play Store में Free Fire Max डॉनलोड करता हूं यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह इसी तरह से सो होता है यह डॉनलोड नहीं हो रहा है तो इस तरह का Problem जब आता है तो इसे किस तरह से हम ठीक कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस करके All वाल उप्सन स्लेक्ट कर ले जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई New वीडियो अपलोड हो तो उसका Notification आपको टाइम पर मिल पाए तो चली हूँ वीडियो स्टारट करते हैं तो दोस्तो अभी तो हम इसे बैक कर देंगे इसे हम सबसे पहले बैक कर देते हैं उसके बाद आपको अपने फोन में जो Setting ओला आपसन आपसन है उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरह सी स्क्रीन को स्लाइट करना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा app management का यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं play store यहाँ पर खुला हुआ है इसलिए यहाँ पर play store first में ही मुझे मिल गया अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर install में देखना है और यहाँ भी नहीं मिलता है तो all वाले option में आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको play store यहाँ पर से सर्च करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्लेई स्टोर दिखाई देगा यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर डेटा में क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको क्लियर में क्लिक कर देना है अब यहाँ पर clear data हो चुका है तो हम इसे back कर देते हैं और अब हम चले जाएंगे playstore में तो हम playstore open कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से free fire max यहाँ पर आपको सर्च करना है तो यहाँ पर Free Fire Max आ चुका है अब इसे हम फिर से इंस्टॉल करके देखते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप से पूछा जाएगा आप किस नेटोर्क से इसे डाउनलोड करना चाहते हैं वाइफाई से या फिर मोबाइल डेटा से तो अभी हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं मोबाइल डेटा तो इसे आपको सेलेक्ट करना है ओके में आपको क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आपको कुछ दिर के लिए वेट करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो प्रॉबलम था हमारा इससे पहले जो free fire max था वो download नहीं हो रहा था लेकिन अब जब मैंने clear data किया तो उसके बाद आप देख सकते हैं जो free fire max है वो downloading होना start हो चुका है तो इस तरह से अगर आपका भी free fire max download नहीं हो रहा है play store से तो आप इस तरह से उसे download कर सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतने ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई थैंक यू